इसके अलावा गैंस और भी ऐसे इंडिकेटर्स होके हैं जिनको universally used क्या जाता है universally in the sense ऐसे इंडिकेटर्स होते हैं जिनके result को throughout universe आपनों मानते हैं कि वो सही है करके उन में से एक इंडिकेटर आपके सामें यहीं पर देखना होगा आपको यह जो request paper and request solution है इसको पर एक इंडिकेटर आपके आपके इसके अलावा एक और होता है जिसको पर बोलते pH value क्या मतुत इसको पर pH value pH value जहांपर pH stands for Potential hydrogen और power of hydrogenation या power of hydrogen जहांपर p stand करता p small रहेगा जहांपर p stand करता power के लिए और h stand करता hydrogen के लिए एक्ष्ली पी-एज इन आपको भी बताएगा कि उस पर्टिकुलर कैनिकल में कितने हाइडरोजन के आयन्स प्रेजेंट है यानि कंसेंट गुएज्टवेशन और पावर ओ अप्रजेंट कर देक्ट ऐकान पी-एज आयों कितना अपलों क्लिया हैं तो पी-एज क्लियर है तो हुआ यह बताता है power of hydrogen को pH का एक paper आता है जैसे हीपमस paper होता है वैसी pH का peper होता है यह pH paper गोते है इस pH paper एक solution में keep क्या जाता है किस्में respective solution में keep करेंगे और आप पहले और ऐस को डैफिनितली color change हो जाएगा और वो जिस color में change होगा जैसे मार्किस लिए उसको color change हो गया, तो उस color change pH paper को आपन पकड़ेंगे और उसको फिर एक pH scale होता है, क्या होता है pH scale, वो pH scale number होता है 0 to 14, वो pH scale number होता है कहा दर? 0 से 14 ता, उस color change pH paper को आपन लेंगे और उस 0 to 14 के बीच में उस color को match करेंगे, जहां पर वो color match होगा, और वो number हो कुछ न कुछ न कुछ number दिया होगा, जह 0 पा 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 6, 7, 13 तक दिया होगा, तो उस color change pH paper को आपन पकड़ेंगे, और उस color से match करेंगे, जहां पर वो color match होया, जिस number में, वही number क्या रहेगा, उस solution का pH value रहेगा, I hope आप लोगा समझने आओगा, मैं फिर से repeat करता तो उस pH paper को आपन लेंगे color change बोच रहे जिसका, और फिर इस pH scale पे अपन उसको measure करेंगे, measure करने से जहां पर color match खा रहा है, वहां पर कुछ number दिया होगा, वही number इस particular solution का क्या होगा, pH value होगा, जैसे कि अपने आपने डिसकस करते है pH value के बारे में, तो इक pH scale में आप number 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7, 8, 9, 10, 11, 12, and 13, and 14, यह pH scale होगा, यह मैं क्या बना है, pH scale पर आया है, measure करने के लिए, कि उसकी pH value क्या है, suppose मैंने एक solution लिया, actually मैंने आपर चापा solution लिया, assume करते ही, यह solution number A है, यह B है, यह C, D, and E, यह D, मैंने आपर 5 solution लिया, दीखे, पाचो में मैंने कुछ solution डाल दी है, इसमें सब में solution बढ़ा होगा है, अब मैंने क्या गया, pH paper लिया, अब सब में pH paper deep किया, सारे solutions पे, तो pH paper जब मैं इस पे deep किया, तो वो pH paper definitely रखने जागा रहा है, color change करेंगा, और color change करने के मांगे चरो, पैर वाले solution है, pH value मिला 4, दूसरे वाले मिला 8, next में 14, किस वाले मिला मुझे 1, और इस वाले मिला मुझे 7, तो I think respective लिए आपको दिख रहे होगे, कि सारे solutions के pH values different है, जैने definitely सारे solutions अलग-अलग है, इसके बाद, विया number कर से लिए मुझे, तो जो मैंने pH paper डाल मैंने pH paper को पकड़ा, और match किया मैंने, तो जैसे शुरू आला मैंने पकड़ा, और उसका color को match किया, तो उसका color मुझे number 4 पे match हुआ, तो मैंने pH value क्या निक दिया, 4 दिख दिया, याने 4, 8, 14, 1, 7, क्यासे मिला आपको पता चेला, और यह है क्या चीज? यह इतना जो इस यह है कि basic है, तो कैसे पता करो या, तो इसका पता चलेगा तरीका बहुत ही easy है, एक बात मैं आपको पता जू, जब कभी ही solution का, कोई भी solution का, pH value, अगर less than 7 आया, यान 7 से कम हुआ, तो definitely वो solution क्या है, acidic solution है, कौनसे solution है वो, एक acidic solution, और अगर उसका pH value, ग्रिदमेंस आया है, याने 7 से बड़ा हुआ, तो definitely वो solution क्या है, basic solution है, याने उसमें क्या present है, base present है, इतना आपनों को समझ में है, याने कि अगर वो pH value 7 से कम हुआ, मैं आप रिप्रिदम कर दू, अगर वो pH value 7 से कम हुआ, तो वो कौनसे solution है, acidic solution, और अगर वो pH value 7 से ज़्यादा हुआ, तो वो क 4, तो 4 आप देखो, 7 से कम है, 7 से चुटा है, 7 से बड़ा है, तो definitely, जो 4 है, वो 7 से चुटा है, तो 7 से चुटा हुआ, तो 7 से चुटा हुआ, तो 7 से चुटा हुआ है, acidic solution, याने क्या है, acidic solution, याने क्या है, acidic, 8 वाला, 7 से बड़ा है क्या है, 7 से बड़ा है, 7 से बड़ा है तो कौन से समुशन है, basic तैनिस में क्या है? base है, again 40, 14 भी 7 से बढ़ा है, तो क्या हो यहीं भी? base हुआ, 1, 1 I think 7 से छोटा है, 7 से छोटा है, तो क्या आ रहा है? acid आ रहा है, अब यहाँ पर बढ़ा deep कर जाएगा आपको, यह क्या होगे दखो तो, इसमें क्या होगे? exact 7 अब क् कैसे करोगे? क्योंकि हर आपको यह क्राइटरिया जा लिया, 7 से छोटा, तो acidic, 7 से बढ़ा तो basic, लेकिन आपको exact 7 अब कैसे करोगे? तो आपको मैं एक बात हो, जब कभी भी आप solution का pH 1 measure करते हो, तो अगर वह 7 से छोटा है, तो acidic है, 7 से बढ़ा है, तो basic है, वह भी ठीक है इसमें कोई दिक्कत नी, लेकिन अगर कभी भी आपको solution का value अगर exact 7 आया, इसका मतला वह क्या है, वह neutral solution है, वह क्या solution है, वह neutral solution है, clear है आप लोगो, वह solution क्या है, neutral, तो याने कि यह जो 7 value आया, तो जो solution मैंने लिया था, वह concentration था, वह आपका था, neutral solution, याने कि उसमें acid और base क quantity, बराबर है 50% acid है, 50% base है, exact same है, इसके आपको क्या हो गया, वह neutral हो गया, I hope इतना आप लोगो clear हुआ, कि कैसे पताब find out करना आपको कि कोई solution acid की, basic in terms of pH values, इतना clear हुआ, अब इसके और आगे जोगा clear कर दे जापन जोगा सब, जैसे कि, मांगे चलो, मैंने बोल गया, इन ह इन-इन 5 solution पर, मैं इसका pH value लिख धी तो, पहले बाले का pH value हो ऐ 4, दुसरे बाले का pH value है, तिसरे बाले का pH value है 14, चोथे बाले का pH value है 1, और पांचे बाले का pH value है 7 तो आप मुझे ये बताइए इन पांचो solution में सबसे ज्यादा acid कौन है यानि कि कौन सा solution ऐसा है जिसमें श्क्राम acid है तो आप मैं इक बाद हो देखेगा हमें क्या बोले 7 से छोटारा number तो क्या होगा वो acid होगा अब ये भी 7 से जितना ज्यालादा चोटा होगा उतना ज्याला acid होगा यानि कि यह इसमें से ज्यालादा चोटा होगा जिए नद यह भी ज्यालादा चोटा तो one क्या होगा यह क्या होगा आपका more acid और इसको अपन क्या हो सकते है strong acid यह क्या है आपका strong acid है clear हो आपको तो अगर इसके comparative ली अगर one more acid या ने strong acid है तो four क्या हो आपका four क्या हो आपका weak acid और क्या हो आपका weak acid clear है आपको इतना नेक्स सेकते है same question मैं पूछता हूँ base के लिए भी यहाँ पर जितने solution दिये गया है यहाँ पर उन में से सबसे ज्यादा basic concept same process specific जैसे की 7 से जठा ज्यादा ज्यादा basic वैसे ही base के लिए 7 से जितना ज़्यादा बड़ा होगा वह उतना ज्यादा basic जैसे आपा match उन्हाँ पर है यह 7 से एक बड़ा है और 7 से 7 बढ़ा है तो ज्यादा बड़ा गोंसे हैं definitely 14 है तो यह क्या होगा आपका strong base हो रहा, यह क्या हो आपका strong base ही, तो इसके comparatively यह 8 और क्या होगा आपका weak base होगा, clear है आपको, और 7 क्या है, मैंने already आपका explain क्या है, 7 क्या है, neutral है, तो 7 ही क्या लिखेंगे आप, neutral, याने equal as it again, equal basic, neutral क्या हो तो equal as it again, equal basic होगा, I hope आपको इतना दो clear होगा, pH value को use कैसे करते है, pH value आप को क्या बताता है, और pH value से आप कैसे बता सकते ही कोई acid store हो गई की weak है, even though आप कैसे बता सकते ही कोई acid है की base है,